क्या केजरीवाल जेल से मुख्यमंत्री का काम कर पाएँगे? ये सवाल बड़ी सुर्खी बना हुआ है। सार्वजनिक तौर पर अब तक आम आदमी पार्टी का स्टैंड यही रहा है कि केजरीवाल जेल जाने के बाद भी मुख्यमंत्री पद नहीं छोड़ेंगे और न ही पार्टी के संयोजक पद से इस्तीफा देंगे। ऐसे में वो जेल से ही पार्टी और सरकार दोनों चलाएँगे, लेकिन क्या ये व्यवहारिक रूप से संभव है? जैसा आपको पता होगा कि शराब घोटाले के केस में कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को छह दिन के लिए एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की रिमांड में भेज दिया। केजरीवाल अब 28 मार्च तक एड की कस्टडी में रहेंगे। ऐसे में केजरीवाल की तरफ से कई वकीलों ने दलीलें रखी, केजरीवाल की गिरफ्तारी का आधार पूछा और केजरीवाल की गिरफ्तारी को चुनावी सियासत का नतीजा बताया। लेकिन शुक्रवार को पहली बार एड ने कोर्ट को बताया कि शराब घोटाले के मास्टरमाइंड अरविंद केजरीवाल ही हैं। अरविंद केजरीवाल ने ही शराब व्यापारियों को फायदा पहुँचाने वाली लिकर पॉलिसी बनाई और इस पॉलिसी से करीब 600 करोड़ का मुनाफा कमाया गया। इसमें से 100 करोड़ रुपए किकबैक के तौर पर आम आदमी पार्टी को मिले, जिसमें से 45 करोड़ रुपए गोवा के चुनाव में खर्च हुए, जिसके सबूत एड के पास हैं। कोर्ट में एड ने कहा कि शराब घोटाले की साजिश बहुत सावधानी और चालाकी से रची गई। जिन मोबाइल फोन्स का बातचीत या मैसेजिंग के लिए इस्तेमाल किया गया, उन फोन्स को नष्ट कर दिया गया, लेकिन कुछ आरोपियों के फोन से मैसेज मिले हैं जिनसे पता चलता है कि शराब घोटाले के 45 करोड़ रुपए गोवा चुनाव में हवाला के जरिए भेजा गया। एड ने कोर्ट में जो खुलासे किए वो हैरान करने वाले हैं। अब एड को केजरीवाल की कस्टडी मिल गई है, लेकिन अब एड के सामने अदालत में अपने आरोपों को साबित करना बड़ी चुनौती होगी और जब तक ये साबित नहीं हो जाता तब तक केजरीवाल की पार्टी के नेता शराब घोटाले को बीजेपी की सियासी साजिश बताएँगे। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता ये सोच भी नहीं सकते कि केजरीवाल की अनुपस्थिति में पार्टी कैसे चलेगी, दिल्ली की सरकार कैसे चलेगी। हालाँकि सार्वजनिक तौर पर अब तक आम आदमी पार्टी का स्टैंड यही रहा है कि केजरीवाल मुख्यमंत्री पद नहीं छोड़ेंगे, ना ही पार्टी के संयोजक पद से इस्तीफा देंगे। वो जेल से ही पार्टी और सरकार दोनों चलाएँगे, लेकिन ये व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है।